Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the ratio of 4 kilometre to 300 metres. सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, फाइंड। क्या फाइंड करना है अपन को? रेशियो फाइंड आउट करना है। किनके बीच में? 4 किलोमीटर टू 300 मीटर। मैं एक बार आंसर में लिखता हूँ, 4 किलोमीटर टू 300 मीटर्स का अपन को रेशियो फाइंड आउट करना है। अब जब भी अपन को रेशियो फाइंड आउट करना होता है तो both the quantity should be in the same unit, लेकिन एक तो किलोमीटर के अंदर दे रखा है और एक मीटर के अंदर दे रखा है। तो कैसे करेंगे अपन? बेसिकली, अ, 4 किलोमीटर को अपन मीटर में कन्वर्ट कर देंगे, फिर ये भी मीटर में हो जाएगा और ये भी मीटर में ऑलरेडी है, तो अपन इन दोनों का फिर इजीली रेशियो कैलकुलेट कर पाएंगे। अपन को पता है 1 किलोमीटर के अंदर कितने मीटर्स होते हैं, 1 किलोमीटर के अंदर 1000 मीटर होते हैं। अगर 1 किलोमीटर के अंदर 1000 मीटर होते हैं तो फिर 4 किलोमीटर के अंदर कितने मीटर्स होंगे? ये हो जाएगा, अ, 4 इंटू वन थाउजेंड कितना निकलेगा बेसिकली आपका, ये हो जाएगा 4000 मीटर्स, ठीक है। तो वन, अ, 4 किलोमीटर मीटर के अंदर कन्वर्ट हो गए तो कितना हो गया 4000 मीटर, और ये भी मीटर में, तो अभी अपन इन दोनों का रेशियो फाइंड आउट कर सकते हैं। देयरफॉर हम लिखते हैं रेशियो इज इक्वल्स टू, अ, जो कि 4 किलोमीटर पहले दे रखा है तो ये न्यूमरेटर में आ जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या है 4000, ठीक है, डिवाइड बाय, अ, 300 बाद में दे रखा है तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी डिनोमिनेटर में, ठीक है। तो four, four thousand divide by three hundred को अपन को सिंप्लीफाई करना है, तो देखो दो जीरो, दो जीरो गेट्स कैंसिल, क्या बचा 40 डिवाइड बाय 3 बचा है। क्या 40 डिवाइड बाय 3 फर्दर डिविजिबल है? नहीं है, तो अपना आंसर ही बेसिकली ये होगा। लेकिन ये तो फ्रैक्शन में, रेशियो में आप कैसे लिखोगे? देयरफॉर ये हो जाएगा ratio is equals to forty is to three, तो आपका बेसिकली आंसर होगा forty is to three ratio, ठीक है। So this is your answer.